हेलो फ्रेंड्स, आज मतलब 4 जनवरी 2022 को तीन कंपनियों की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में सब डिवीजन या स्टॉक स्प्लिट की अप्रूवल दे दी गई है। इन तीन कंपनियों के नाम है Mukta agriculture limited, Nouveau global ventures limited और मिस्टिक इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें। अब चलिए मैं इन तीनों कंपनियों के शेयर स्प्लिट को डिटेल में बताता हूं कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग में क्या आउटकम आया है। Mukta Agriculture लिमिटेड की 4 जनवरी मतलब आज ही बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में सब डिवीजन या शेयर स्प्लिट को अप्रूव कर दिया गया है। कंपनी अपने फेस वैल्यू को दस रुपये प्रति शेयर से घटाकर एक रुपये प्रति शेयर करने वाली है। इसका मतलब इस शेयर स्प्लिट का जो रेशियो है वो टेन इस टू वन है। इस शेयर स्प्लिट से पहले इस कंपनी का ऑथराइज कैपिटल दो करोड़ तीस लाख था, जिसकी फेस वैल्यू दस रुपये प्रति शेयर थी और इस शेयर स्प्लिट के बाद इस कंपनी का शेयर कैपिटल तेईस करोड़ हो जाएगा और इसकी फेस वैल्यू एक रुपया प्रति शेयर हो जाएगी। Nouveau Global Ventures लिमिटेड की आज मतलब 4 जनवरी 2022 को ही बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग हुई है। इस मीटिंग में शेयर स्प्लिट की अप्रूवल दे दी गई है और कंपनी अपने शेयर की फेस वैल्यू को दस रुपये से घटाकर एक रुपये करने वाली है। शेयर स्प्लिट से पहले इस कंपनी का ऑथराइज शेयर कैपिटल दो करोड़ था और इसकी फेस वैल्यू दस रुपये प्रति शेयर थी। इस स्प्लिट के बाद इस कंपनी का शेयर बीस करोड़ हो जाएगा और इसकी फेस वैल्यू एक रुपया प्रति शेयर हो जाएगी। मिस्टिक इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड की बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग 4 जनवरी 2022 मतलब आज ही हुई है और इस मीटिंग में शेयर डिवीजन या स्प्लिट की अप्रूवल दे दी गई है और इस स्प्लिट में कंपनी अपने शेयर की फेस वैल्यू को दस रुपये से घटाकर एक रुपये करने वाली है। इस स्प्लिट से पहले इस कंपनी का ऑथराइज शेयर कैपिटल दो करोड़ दस लाख था और उसकी फेस वैल्यू दस रुपये प्रति शेयर थी और इस स्प्लिट के बाद ये बढ़कर इक्कीस करोड़ हो जाएगी और इसका फेस वैल्यू एक रुपया प्रति शेयर हो जाएगा। तो आपने देख लिया कि इन तीनों कंपनियों में शेयर स्प्लिट एक ही ढंग से हो रहा है और शेयर स्प्लिट का ratio ten is to one ही है। इस शेयर स्प्लिट के बाद अगर आपके पास एक शेयर है तो वो दस शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे, अगर आपके पास दस शेयर हैं तो वो सौ शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे और अगर आपके पास सौ शेयर हैं तो वो हज़ार शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे। इसका मतलब आपके पास जितने भी स्प्लिट से पहले शेयर हैं उसे आप दस से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो वही आपका स्प्लिट के बाद शेयर हो जाएगा।
ये तीनों कंपनियां एक ही प्रमोटर ग्रुप की कंपनियां हैं। शेयर स्प्लिट एक न्यूट्रल एक्शन है, इसमें ना ही कंपनी की कोई वैल्यू बढ़ती है और ना ही आपके टोटल शेयर होल्डिंग की कोई भी वैल्यू बढ़ती है। कंपनी शेयर स्प्लिट अपने शेयर की लिक्विडिटी बढ़ाने के लिए करती है। शेयर स्प्लिट के बाद कंपनी का शेयर शार्पली उसी रेशियो में गिर जाता है जिस रेशियो में शेयर स्प्लिट दिया गया है। यहाँ शेयर स्प्लिट का रेशियो टेन is to one है, तो शेयर स्प्लिट के बाद इस कंपनी के शेयर का प्राइस वन बाई टेन हो जाएगा और इसके प्राइस के शार्पली गिरने के बाद ऐसे स्मॉल इन्वेस्टर जो ज़्यादा प्राइस हो जाने के कारण इन शेयर में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते थे या कतराते थे, वो भी इस शेयर में इंटरेस्टेड हो जाते हैं और इससे इस शेयर की लिक्विडिटी काफ़ी बढ़ जाती है। मैंने शेयर स्प्लिट पे एक डिटेल वीडियो बनाई है और मैंने उसमें यह भी बताया है कि क्या शेयर स्प्लिट होने के बाद शेयर होल्डर को रियल सेंस में कोई फ़ायदा होता है या उन्हें नुकसान ही होता है। इस वीडियो को आप ऊपर आए हुए कार्ड को क्लिक कर भी देख सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो आप इसे लाइक करें, अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड के साथ शेयर करें। धन्यवाद।